आज मैं आपको बोनलेस्टिकन बनाने का तरीका बताती हूं के लिए मैं ले रहीं चार्पून बोनलेस्टिकन, एक भरे साइस का प्यास, लसन अद्रकी पेस्ट, टमाटर, हरी मेरच, हरा दनिया, कटा हुआ अद्रक वन टी स्पून लाल मिरच, वन टी स्पून नमक, हाफ टी स्पून हल्दी, हाफ टी स्पून सुका धनिया, हाफ टी स्पून करश मिरच, और गरम मसाले में दो बरी अलाची, काली मिरच, धाल चिनी, लोंग, तीन छोटियें लाचियें, और छे टेबल स्पून दहीं के सबसे पहले एक पतीली लें और उसमें ओयल डालें जैसे ही थोड़ा सा ओयल गरम होता है तो उसमें प्यास डाल दें आप देखें जब प्यास जरा सा नर्म होता है तो उसमें आप लसन अद्रकी पेस्ट डाल लसन अद्रकी पेस्ट डालने के बाद इसको थोड़ा सा भून दे फिर इसमें बोनले स्टिकन डाल दे चिकन डालने के बाद इसको थोड़ा सा पकने देंगे जब देखेंगे कि चिकन की रंगर थोड़ी बदल गई है तो फिर इसमें हम बाकी की चीजें डालेंगे हम सबसे पहले टोमाटर डालेंगे और टोमाटर को चिकन के साथ 5 मिनद पकने देंगे अब देखें के टमाटर बिल्कुल गल गया है अब हम इसमें मसाले डालेंगे सबसे पहले हम इसमें नमक डालेंगे जो के 1 टी स्पूंग मिरच 1 टी स्पूंग अब हम फल्बी डालेंगे जो के 5 टी स्पूंग है और इसके बाद हम करश मिरच डालेंगे जो के वो भी 5 टी स्पूंग क्रश मिर्चों के बाद अब हमसु का दन्या पीसा हुआ डालेंगे जो के हाफ की होगा गरम मसाला डालेंगे जिसमें दो बरी अलाची गाली में रच, दाची, लोंग, दो चुटी अलाची मसाला डालने के बाद चिकन को पांच मुने पकने दो और इसको अच्छी तरह भूंगे के बाद इसमें हम हरी मिर्चें डालेंगे और साथ ही छेट टेवल स्पून दहीं के लिए डाल देंगे कारी मिर्चें और देहीं डालने के बाद आपने इन दोनों को अकठा अच्छी तरह भूंगे लिए रहे के बाद इसमें हरा दन्या डाली और साथ ही कटा हुआ अद्रख भी डाल अब चिकन तेयार है इस पोडिश में डाली और सर्थ करेंगे क्टार अब बाद दो